साथ पीडी राम देवजी की सुनों पहले हुए जामबाजी जेपार्क हुए चंदल जेपार्क हुए बिगड जेपार्क हुए भोजराज जेपार्क बोजराज जेपारके दो हुए शाइर जेपार और अर्शी जेपार्क हुए बाबाराम देवजी यह साथ बीड़ी है चेत्र सुद्य नौरात्रां की पांचां बुद्वार के दिन, दिन की ग्यारा पजी जनम होयो बाबा राम देव जी को, माता मगनी के गर्ब से होवा जिनका गोत्र पमार था, पिता जी सायर जी थे जिनके गोत्र जेपाल था, बादवा की दूज के दिन, चार मईना और सताइस दिन की उमर मरें, राजा अजमाल जी के तहीं गोत्र दिया राम देव जी को, सायर जी मरें, चार मईना और सताइस दिन का उया बाबा, इन साल में उंडू कास्मिर जाके आया हूँ, वहाँ मालूम किया है, अजमाल जी का नाम को एक कमरोभी को न उंडू कास्मिर जाके नाम को, एक कमरोभी को न जमाल जी का नाम को, उन जगे में, चोटो शोग गाउं आऊंगा हूँ, और ये फोकरना घड़ आज रामदेव जी को जनम, जो फोकरना घड़ में बताओ है, ये घड़ राजा अजमाल जी का नहीं था, रामदेव जी की उमर 25 साल की हो गई थी जब उंडू कास्मिर को छोड़के रामदेव राये थे रामदेव जी, रामदेव जी की उमर 25 साल की हो गई थी जब रूनी जो बशा कर रिया रामदेव जी, ये फोकरना घड़ तो अजमाल जी के बाप दादों का और इनके बुरुजों का नहीं है, ये तो चांदावत गोतर के जो राजपूत थे उनका घड़ है तो, अजमाल जी का इनसे कोई लेना देना नहीं था, आज राजपूत लोग रामदेव जी को मेल, राजा अजमाल जी को मेल बता करूं, उम कुमा के खा रही है, ठिकट कार कार, वहां से उनकड़ से कोई लेना देना नहीं, अजमाल जी बहुत गरीब राजा थे, बहुत गरीब राजा थे अजमाल जी इसलिए अजमाल जी का आजबास में रिष्टाई नहीं हुआ यह बाद रूनी जाया बाद में रामदेव जी बीस साली रिया बीस साल की उमर में समाधी लेनी पड़ी दो लड़काई पणन से क्या रामदेव जी का पांच कुवारा रिया क्योंकि राजबुतान पतो चाल की उचो गेत बड़ाई है मेगवाल है तो पांच पुर्वे एक तो दो तो रामप्रकाशी माराज की फुस्त का है रामदेव ब्रह्मपुरान एक रामदेव गफदर्शन एक डोटर कुशम मेगवाल की उप्देपुर की है मेगवाल बाबा रामदेव और एक खुदे तवरों की लिखी हुए अमयर अमर सिंग तमर की रामदेव महापुरान और चोथी पुर्श्त के एक सोना रामविश्णोई की लिखी हुई है डोक्टर सोना रामविश्णोई की उन्मों न भी सिद्ध किया कि रामदेव जी मेगवार है अन्य जयत्या तो मान चुकी मैवदेव जी मेगवार है